hello everyone, आज की इस video में हम डिस्कस करेंगे class 12th की history के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन। इसमें मैं आपको कंप्लीट तीनों बुक के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो MCQ क्वेश्चन है वो करा दूंगा, ठीक है। ये one shot video है और आपके board exam के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए। मेरा नाम Satender Prat है और आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं Instagram पे, eklavya study point मेरा यूज़र नेम है, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप में class 12th E S P new group नाम से अपना ग्रुप है, इसमें जुड़ जाऊंगा तो आपको यहाँ पे पीडीएफ जो है वो डाल दी जाएगी, आप वहाँ से पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हो। और जो long questions वाली पीडीएफ है ऑलरेडी मैंने डाल दी है वहाँ पे, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। ये आपका सिलेबस है, यही ये चैप्टर आपके आ रहे हैं board exam में। और हमारा नया चैनल है फैक्ट्स विद भारत, आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पे आपको फैक्ट्स से रिलेटेड जो भी वीडियोस होती हैं सारी मिल जाया करेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है वो कब हुई थी। ऑप्शन आप एक बार ध्यान से देख लीजिए, 1920, 21, 22 और 25। तो आंसर हो जाएगा आपका 1921। 1921 में इसकी खोज हुई थी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग किस धातु से परिचित नहीं थे। तो हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो लोहे से परिचित नहीं थे, ठीक है। लोहा जो है इसके बाद में वैदिक काल में भी जब उत्तर वैदिक काल के आसपास आते हैं तब लोहे के बारे में जानकारी प्राप्त हुई थी, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हड़प्पा सभ्यता के किन देशों के साथ व्यापारिक संबंध थे। ऑप्शन को ध्यान से देखिए, चीन, जापान, कोरिया, रूस, मंगोलिया, इटली और ईरान, इराक, मिस्र। तो ईरान, इराक, मिस्र जो है ऑप्शन सी, यहाँ से हड़प्पा सभ्यता के व्यापार संबंध थे। निम्नलिखित में से किसने एक समान क्षैतिज इकाइयों के आधार पर खुदाई की बजाय टीले का जो स्तर विन्यास होता है उसके अनुसार करना सही समझा। तो जो व्हीलर थे, व्हीलर ने इसको महत्व दिया था, ठीक है, व्हीलर हो जाएगा इसका answer. The story of Indian archaeology important question है, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, Cbse में रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, आ रखा है पहले से एग्जाम में। तो ये जो पुस्तक है ये किसने लिखी थी? तो राव ने लिखी थी, एस एन राव, ठीक है, ए ऑप्शन हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल जॉन मार्शल ने पूरी दुनिया के सामने सिंधु घाटी में एक नवीन सभ्यता की खोज की घोषणा की थी। कब की थी ये घोषणा? 1924 में की थी, ठीक है, डी ऑप्शन अपना हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरातत्वविदों ने किस क्षेत्र में मिले साक्ष्यों को गणेश्वर जोधपुरा संस्कृति का नाम दिया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। तो जो बी ऑप्शन है आपका खेतड़ी, यहाँ से जो साक्ष्य मिले थे उसको नाम दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है डैश एक मुलायम पत्थर है, सेलखड़ी जो है सी ऑप्शन ध्यान से देखिए, ये एक मुलायम पत्थर है, ठीक है। नेक्स्ट है मगान नाम किस क्षेत्र के लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो मगान जो वर्ड है ये ओमान जो है बी ऑप्शन इसके लिए यूज़ किया जाता था।
ये Cbse में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखिए। हाजा पक्षी का संबंध किससे है? हाजा पक्षी कौन है? तो ध्यान से देखिए ऑप्शन में, कबूतर, मोर, मुर्गा और इनमें से कोई नहीं, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे बी, मोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो में लगभग डैश कुएं मिले, कितने कुएं मिले? तो लगभग 700 के करीब, ठीक है, अप्रोक्स 700, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। जेम्स प्रिंसेप ने किन लिपियों का अर्थ निकाला था? ऑप्शन ध्यान से देख लो एक बार आप। सी ऑप्शन हो जाएगा ब्राह्मी और खरोष्टी। नेक्स्ट है, कुषाण शासकों ने अपने नाम के आगे डैश की उपाधि लगाई थी। ध्यान से ऑप्शन देखो, देवपुत्र कहलाते थे, ये देवपुत्र कहते थे, ठीक है, अपने आप को देवपुत्र कहलाना पसंद करते थे। ब्राह्मणों को दान में दिया जाने वाला भूभाग क्या कहलाता है? तो अग्रहार कहा जाता है उसको, यानी कि बी ऑप्शन हो जाएगा आपका अग्रहार। महामात जो अधिकारी होते थे उनका क्या काम होता था? ठीक है, ऑप्शन देख लीजिए एक बार। तो इनका काम होता था धर्म का प्रचार करना, यानी कि सी ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डैश पहला सम्राट था जिसने अपने अधिकारियों और प्रजा के लिए संदेश जो है वो प्राकृतिक पत्थरों और पॉलिश किए हुए स्तंभों पे लिखवाए थे। तो अशोक वो पहला सम्राट था जिसने ऐसा किया था। इंडिका जो है वो किसकी रचना है? तो मेगस्थनीज के द्वारा रची गई है, भारत के ऊपर लिखी गई है, ठीक है। और आरंभ में मगध की राजधानी क्या थी? तो आरंभ में, शुरू में मगध की जो आरंभिक राजधानी है वो राजगृह कहलाती है, ठीक है, राजगृह भी कहते हैं इसको, राजगृह भी कहा जाता है। मगध जो था वो बहुत शक्तिशाली था, उसके कारण क्या थे? ऑप्शन ध्यान से देखो, अच्छी खेती की उपज, लोहे की खदान, हाथी की उपलब्धता, तो ये तीनों ही सही है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? अर्थशास्त्र जो है वो चाणक्य के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। इनको कौटिल्य भी कहा जाता था, इनका नाम चाणक्य भी था और इनको विष्णुगुप्त भी कहा जाता था, ठीक है, ये इन्हीं के नाम है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आरंभिक भारतीय इतिहास में छठी शताब्दी ईसा पूर्व को एक महत्वपूर्ण परिवर्तनकारी काल क्यों माना जाता है? तो देखिए इसका आंसर जो हो जाएगा उपरोक्त सभी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो उस समय में राज्य और नगरों का उदय हुआ था, तो ये भी ठीक है आपका। लोहे का प्रयोग भी बढ़ने लगा था, ये भी ठीक है, और सिक्कों का विकास भी हुआ था, ये भी ठीक है, तो तीनों ही ठीक है। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। अगला है, पांडव और कौरव के बीच भूमि और सत्ता को लेकर जो संघर्ष हुआ था उसका चित्रण हमें किस में मिलता है? ऑप्शन में मनुस्मृति, रामायण, महाभारत, इनमें से कोई नहीं। तो महाभारत में मिलता है। महाभारत में कौरव और पांडव के बीच में जो विवाद था उसको, उसका चित्रण मिलता है। साहित्यिक परंपरा में महाभारत के रचयिता कौन है? अब यहाँ पे ऑप्शन को ध्यान से देखिए, भाट सारथी, सूत और व्यास जी, या ए और बी दोनों। देखिए इसका आंसर हो जाएगा व्यास, ठीक है। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझो। यहाँ पे पूछा हुआ है साहित्यिक परंपरा में महाभारत के रचयिता कौन थे, तो व्यास जी थे। लेकिन अगर क्वेश्चन की लैंग्वेज बदल दें, आपसे ये पूछ दें कि बताइए मूल महाभारत, महाभारत के मूल रचयिता कौन है, ठीक है, मूल रचयिता यानी ओरिजिनल जो महाभारत लिखी थी वो किसने लिखी थी, तो वो लिखी थी भाट सारथी ने, जिनको सूत भी कहा जाता था। अगर क्वेश्चन की लैंग्वेज में ये होता, साहित्यिक परंपरा की जगह अगर मैं ये पूछता कि बताइए मूल, महाभारत के मूल रचयिता कौन है, तब आपका आंसर होता डी, ए और बी दोनों, यानी भाट सारथी भी थे और सूत भी थे, इनको ही सूत भी कहा जाता था, ठीक है। तो ये इसका आंसर तब होता, लेकिन यहाँ पे क्या क्वेश्चन की लैंग्वेज है उसको समझ के ही आंसर करना। मान लो पेपर में आ जाए तो सोच समझ के देना आंसर। अगला क्वेश्चन है, अस्पृश्य को सड़क पर चलते हुए करताल बचाकर अपने होने की सूचना देनी होती थी, ये कौन से चीनी भिक्षु ने कहा है? तो फाशियन जो था इसने देखा था भारत में ऐसा, तो उसने ऐसा लिखा था। चांडालों के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो ये गांव से बाहर रहते थे, फेंके हुए बर्तन का इस्तेमाल करते थे, लोहे के आभूषण पहनते थे, यज्ञ में भाग लेते थे। देखिए ऊपर के तीन तो सही हैं, लेकिन जो लास्ट वाला है ये गलत है, यानी कि गांव के बाहर रहना ठीक है, बर्तन जो फेंक देते थे उसका इस्तेमाल करना ठीक है, लोहे के आभूषण पहनना भी ठीक है, लेकिन यज्ञ में ये भाग नहीं लेते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, डैश राजाओं को उनके मातृ नाम से चिन्हित किया जाता था। तो जो सातवाहन शासक थे इनको इनके मातृ नाम से जाना जाता था। मनुस्मृति जो है इसका संकलन कब हुआ था? तो इसका संकलन हुआ था 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी तक, यानी बीसी का मतलब यहाँ पे ईसा पूर्व है और एडी का मतलब यहाँ पे ईस्वी से है, ठीक है। तो 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी तक। कौन और सॉरी कौरव और पांडव दोनों किस वंश से रिलेटेड थे? तो ये कुरु वंश से संबंधित थे, ठीक है, ऑप्शन ए अपना सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 19वीं सदी के यूरोपियों में डैश को लेकर काफ़ी दिलचस्पी थी। ऑप्शन देखिए, कनखेड़ा की इमारत, अमरावती का स्तूप, सांची का स्तूप, या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा आपका सांची का स्तूप, ठीक है। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश जो था वो कहाँ पे दिया था? तो इन्होंने सारनाथ में दिया था। अगला है, Buddha Gaya the heritage of Shakya Muni का प्रकाशन जो है ये कब हुआ था? तो ये हुआ था 1878 में, 1878 में। आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, याद याद करके जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सांची पर लिखी सबसे प्रारंभिक पुस्तकों में एक भिलसा टॉप्स के लेखक, जो भिलसा टॉप्स जो है इसके लेखक कौन थे? तो कनिंघम जो है वो इसके लेखक थे, ठीक है, तो बी हो जाएगा। सांची को विश्व कला दाय स्थान पर स्थान कब घोषित किया गया था? तो अट्ठारह सॉरी उन्नीस सौ नवासी में किया गया था, ठीक है, 1989 में किया गया था, तो डी ऑप्शन हो जाएगा आपका।
अगला है बुद्ध चरित के रचयिता कौन है? तो अश्वघोष जो है इन्होंने बुद्ध चरित की रचना की है, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन है कि इस देश की प्राचीन कलाकृतियों की लूट होने देना मुझे आत्मघाती और असमर्थनीय नीति लगती है। ये किसने कहा था? ये एच एच कॉल ने कहा था। इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ सकते हैं पेपर में, तो याद करके जाना बिल्कुल। बौद्ध साहित्य से अनभिज्ञ फैक्स जेम्स फर्गूसन जो थे, इन्होंने सांची को डैश और डैश पूजा का केंद्र माना था। तो इन्होंने सांची को वृक्ष और सर्प पूजा का केंद्र माना था। ये भी आ सकता है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि गुंटूर के जो कमिश्नर थे उन्होंने अमरावती की यात्रा की थी, कब की थी? अठारह सौ चौवन में की थी, ठीक है, डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पे हुई थी? तो इनको बोध गया जो है यहाँ पे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। संघ या बौद्ध मठ में रहने वाले जो लोग थे इनके नियमों का संग्रह जो है वो किस में मिलता है? तो विनय पिटक जो है, विनय पिटक में इनके जो रहने के नियम होते थे उसके बारे में जानकारी मिलती है। इब्न बतूता जो है वो कौन से देश का या निवासी था? तो ये मोरक्को का निवासी था और इसने बहुत सारे देशों की यात्रा की थी, ठीक है। फ्रांसवा बर्नियर ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो travel in the Mughal empire ये इसने लिखी थी। और बर्नियर जो था वो क्या करता था? वो भारत में जो भी देखता था, जो भी भारत में देखता था उसके बारे में लिखता था और उसकी तुलना किससे कर देता था? यूरोप से कर देता था। भारत में जो देखेगा उसको लिख देगा और यूरोप से उसकी तुलना कर देगा और, और यूरोप को बेहतर बता देता था, भारत को बेकार बता देता था। तो इस तरीके से लिखता था ये। नेक्स्ट है अल-बिरूनी जो है वो किसके साथ भारत आया था? तो ये गजनवी के साथ आया था, ठीक है, बी ऑप्शन आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इब्न बतूता ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो रिहला नामक जो पुस्तक है ये इब्न बतूता के द्वारा लिखी गई थी, ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है किताब उल हिंद किसकी रचना है? तो किसने लिखी है? ये अल-बरूनी ने लिखी है, ठीक है, बी ऑप्शन। पुरी उड़ीसा में बारहवीं शताब्दी तक आते आते मुख्य देवता डैश को विष्णु के एक स्वरूप के रूप में प्रस्तुत हो गए थे, तो ये जगन्नाथ थे, ठीक है। जगन्नाथपुरी आपने सुना भी होगा उड़ीसा में, ठीक है। आगे चलते हैं। अलवार और नैनार संत डैश कृषकों द्वारा सम्मानित थे। तो ये जो वेल्लाल कृषक होते थे ये अलवार और नैनार संतों इनके द्वारा सम्मानित थे। नेक्स्ट है सिलसिला जो शब्द होता है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जंजीर। कुछ आध्यात्मिक लोगों का रहस्यवाद और वैराग्य की तरफ झुकाव बढ़ा, इनको क्या कहा जाता था? इनको सूफी कहा जाता था, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। शरिया क्या होता है? शरिया जो है ये मुसलमानों से संबंधित कानून है, ठीक है। और जजिया कर क्या होता था, किससे लिया जाता था? तो जजिया कर जो गैर मुस्लिम लोग होते थे, यानी जो मुस्लिम नहीं होते थे, इन लोगों से ये टैक्स लिया जाता था। बासवन्ना जो यहाँ पे माफ़ करिए ये बासवन्ना है, यहाँ पे एक और मात्रा आएगी। बासवन्ना के अनुयायी जो थे वो क्या कहलाते थे? उनको लिंगायत भी कहा जाता था, उनको शिव के वीर भी कहा जाता था, उनको लिंग धारण करने वाले भी वो होते थे। तो यानी कि यहाँ पे तो आंसर हो जाएगा अपना उपरोक्त सभी।
किस चोल सम्राट ने संत कवि अप्पार संबंदर और सुंदरार की धातु की प्रतिमा एक शिव मंदिर में स्थापित करवाई थी? तो परांतक प्रथम जो था इनके द्वारा करवाई गई थी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस नैनार स्त्री शिव भक्त ने घोर तपस्या का जो रास्ता है वो अपनाया था? तो बी हो जाएगा कराई कराईकल अम्मैयार। प्रारंभिक भक्ति आंदोलन लगभग डैश में शुरू हुआ था, तो छठी शताब्दी में शुरू हुए थे प्रारंभिक जो भक्ति आंदोलन थे। देवी की आराधना पद्धति को डैश के नाम से जाना जाता है, तो देवी की आराधना पद्धति को तांत्रिक के नाम से जानते हैं, यानी कि बी हो जाएगा अपना ऑप्शन। विजयनगर का अर्थ क्या है? इसका मतलब है विजय का शहर, ठीक है। राक्षसी तांगड़ी युद्ध जो था ये कब हुआ था? ये 1565 में हुआ था, तो सी ऑप्शन अपना ठीक हो जाएगा यहाँ पे, सी ऑप्शन। राक्षसी तांगड़ी युद्ध में विजयनगर की सेना को किन की संयुक्त सेनाओं ने शिकस्त दी थी? तो देखिए एक तरफ बीजापुर की सेना भी थी, अहमदनगर की भी थी, गोलकुंडा, ये तीनों सेना एक साथ आ गई थी, ठीक है। इन ये वर्सेस विजयनगर हो गया था ये युद्ध, तो ये आंसर में क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है कि नायंकर जो व्यवस्था है उसका संबंध कौन से साम्राज्य से है? तो ये विजयनगर साम्राज्य से है, बी ऑप्शन हो जाएगा इसका, ठीक है। फारस के शासक के द्वारा भेजे गए जो दूत था अब्दुल रज्जाक, वो विजयनगर साम्राज्य में आया था, तो वो क्या देख के हैरान हो गया था? तो वो किलेबंदी, यहाँ की जो किलेबंदी थी उसको देख के ये हैरान हो गया था, ठीक है। अमर नायक कौन थे? ऑप्शन है राजा, व्यापारी, सैनिक कमांडर, शिल्पकर्मी। सी हो जाएगा आपका सैनिक कमांडर। 10 मई अठारह सौ सत्तावन की दोपहर के बाद डैश छावनी में सिद्रोहियों ने जो सिपाही थे उन्होंने विद्रोह कर दिया था, तो मेरठ, मेरठ से शुरू हुआ था, ठीक है। और पेशवा बाजीराव द्वितीय के जो उत्तराधिकारी हैं नाना साहिब, उनका संबंध कहाँ से है? ऑप्शन है लखनऊ, कानपुर, रीवा, दिल्ली, तो कानपुर से संबंधित है ये, ठीक है। नेक्स्ट है कहाँ के नवाब को यह कह के गद्दी से निकाल दिया गया था कि वह अच्छे से शासन नहीं चला पा रहे? तो अवध के नवाब, ठीक है, अवध के जो नवाब थे इनको ऐसा कह के निकाला गया था। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी, ये पंक्तियाँ जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये फेमस पंक्तियाँ जो हैं ये सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा लिखी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ये महिला कवयित्री हैं जो कि राष्ट्रवादी कवयित्री हैं, जिन्होंने राष्ट्रवाद के ऊपर और देशभक्ति चीज़ों के ऊपर लिखा था, ठीक है। नेक्स्ट है अवध में सहायक संधि जो थी वो कब थोप दी गई थी? तो 1801 में जबरन थोप दी गई थी। किस प्रांत को बंगाल की, बंगाल आर्मी की पौधशाला कहा जाता था? तो अवध को कहा जाता था। ब्रिटिश भारत को स्वतंत्रता और बंटवारे का ऐलान किस वायसराय ने करा था? लॉर्ड माउंटबेटन ने किया था, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन। महात्मा गांधी अफ्रीका से भारत कब आए थे? 1915 में आए थे, तो ये याद रखिए, ये क्वेश्चन मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताते हुए चलता हूँ। ब्रिटिश भारत को स्वतंत्रता और बंटवारे का ऐलान किसने किया था? लॉर्ड माउंटबेटन। ये दोबारा रिपीट हो गया। भारत छोड़ो आंदोलन बहुत महत्वपूर्ण है, आता है ये पेपर में। ये कब हुआ था? 1942 में हुआ था, ठीक है। पहला गोलमेज सम्मेलन जो था ये कब हुआ था? 1930 में हुआ था। और जो चौरी चौरा की घटना है ये कब से संबंधित है? तो 1922 से संबंधित।
ठीक है, यहाँ पे टाइपिंग की मिस्टेक हो गई है क्वेश्चन में, आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन ये था कि महात्मा गांधी को किसने सलाह दी थी कि एक साल तक भारत में घूमो, ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे ये आएगा। तो गोपाल कृष्ण गोखले जो थे इन्होंने सलाह दी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय संविधान से संबंधित नहीं है? तो भारत का संविधान दुनिया का सबसे लंबा संविधान है, बड़ा संविधान है, ठीक है, ये तो ठीक है। छब्बीस जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया, ये भी ठीक है, लागू हुआ था। और इसे बनाने में पाँच वर्ष लगे थे, ये गलत है, दो दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन ऐसा टाइम लगा था, ठीक है। तो आपका सी जो है वो गलत हो जाएगा। संविधान सभा का बहिष्कार किसने किया था? मुस्लिम लीग ने किया था। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो नेहरू जी ने किया था, ठीक है। अगला है संविधान सभा की प्रारूप समिति का अध्यक्ष किसको बनाया गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को बनाया गया था। नेक्स्ट है कि संविधान सभा के किस सदस्य को संविधान सभा की चर्चाओं में ब्रिटिश साम्राज्यवाद का स्याह साया दिखाई दे रहा था? बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, पेपर में आ सकती है बिल्कुल। तो ये थे सोमनाथ लाहिड़ी। संविधान सभा की कुल ग्यारह सत्र हुए थे, ठीक है, जिसमें कितनी बैठकें हुई थी? तो एक सौ पैंसठ यानी वन सिक्स फाइव इतनी बैठकें हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे अपनी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ये खत्म हो जाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।